नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अनअकैडमी के इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि 24 अप्रैल को हमारा MPPSC prelims होने वाला है। उसी को ध्यान में रखते हुए मध्य प्रदेश के जो इम्पोर्टेंट जो डायनेस्टीज़ हैं उनको मैं कवर कर रहा हूं और उसी के तहत आज हम लोग बात करने वाले हैं कलचुरी वंश के बारे में। तो कलचुरी वंश क्या है और कलचुरी वंश ने किस तरीके से अपना विस्तार किया, कलचुरी वंश में कौन महत्वपूर्ण शासक थे, कलचुरी वंश से संबंधित कौन-कौन से महत्वपूर्ण अभिलेख हैं जिनसे आपके प्रश्न बन सकते हैं, उन सभी पहलुओं को हम इस लेक्चर में कवर करेंगे। आइए शुरू करते हैं kalachuri dynasty. तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कलचुरी वंश के बारे में कि कलचुरी वंश की पहले तो हम लोगों को एक चीज़ समझनी है कि जो कलचुरी हैं वो कई शाखाओं में बटे हुए थे। यदि हम कलचुरियों की बात करें तो ये कई शाखाओं में बटे हुए थे, जिसमें हमारी जो सबसे महत्वपूर्ण शाखा है हम उसकी बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सा पहले हम लोग इसके बारे में बात करते हैं। जैसे कि आप देखेंगे एक रियासत थी, एक राज्य था जिसका नाम था बुंदेलखंड के चंदेल। चंदेल डायनेस्टी आप सभी लोग जानते हैं कि बुंदेलखंड में शासन करती थी, ये बुंदेलखंड का इलाका था। तो बुंदेलखंड राज्य के दक्षिण में, यानी इसके जस्ट नीचे, बुंदेलखंड के इस तरफ दक्षिण में यहाँ पर हुआ करता था त्रिपुरी राज्य। कौन सा राज्य हुआ करता था? त्रिपुरी राज्य। और यहाँ पर शासन करते थे ये लोग कलचुरी, जिनको हम लोग कहते हैं कलचुरी वंश। ठीक है, अब क्योंकि बुंदेलखंड का प्राचीन नाम चेदी था, इसीलिए कभी-कभी इसको चेदी राज्य भी कह देते हैं। क्या कह देते हैं? चेदी। इसीलिए देखिए लिखा है कि चंदेल राज्य के दक्षिण में चेदी के कलचुरियों का राज्य स्थित था। उसकी राजधानी क्या थी? त्रिपुरी में थी, जिसकी पहचान मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में स्थित तेवर ग्राम से की जाती है। यानी वर्तमान जो त्रिपुरी है वो कहाँ पर है? जबलपुर के जो तेवर ग्राम है उसे जो है तत्कालीन जो यानी उस समय का जो त्रिपुरी था उससे कंपेयर किया जाता है। चेदी पर शासन करने के कारण इन्हें चेदी वंश भी कहा जाता है। तो मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं कि इस कलचुरी वंश को हम लोग चेदी वंश भी कहते हैं। चेदी वंश क्यों कहते हैं? क्योंकि किसी जमाने में बुंदेलखंड का एक नाम हुआ करता था चेदी, इसीलिए इसको चेदी वंश या कलचुरी वंश, क्योंकि इस रीजन का एक नाम डाहल प्रदेश भी है, इसीलिए इसको डाहल प्रदेश भी कह सकते हैं। डाहल रीजन कहते थे इसको प्राचीन काल में। और पहले अगर हम बात करें जब गुप्ता डायनेस्टी शासन करती थी प्राचीन काल में, तो इसे डाहल प्रदेश कहा जाता था। ठीक है, अब आगे बात करते हैं ये कौन थे। तो अभिलेखों में ये अपने आप को है है वंशी सहस्त्रार्जुन कार्तवीर, आपने सुना होगा है है डायनेस्टी के बहुत महानतम शासक थे वैदिक काल में, जिनके बारे में हम लोग पढ़ते हैं, यदु कबीले से चंद्रवंशी थे ये लोग, है वंशी। तो सहस्त्रार्जुन कार्तवीर के ये खुद को वंशज मानते हैं और जिसे लगता है ये चंद्रवंशी क्षत्रिय थे। तो इसमें काम की बातें तीन हैं। कलचुरियों की राजधानी क्या थी? त्रिपुरी थी, जो वर्तमान जबलपुर का तेवर ग्राम है। दूसरी बात, इन्हें चेदी भी कहते हैं और इनका शासन डाहल प्रदेश पर भी था। चौथी जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि ये खुद को है वंश के राजा कार्तवीर अर्जुन का वंशज कहते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट बात है, क्योंकि जो सहस्त्रार्जुन थे वो चंद्रवंशी थे, तो अगर आपसे पूछा जाए कि कलचुरी कौन थे तो ये चंद्रवंशी थे। तो कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको इसमें शामिल मतलब मिल गई। अब हम बात करते हैं कि जो आपका kalchuri dynasty है उस वंश के बारे में हम लोगों को जानकारी कहाँ से मिलती है। तो पहले जानकारी तक हम पहुंचे उससे पहले हम लोग बात करते हैं कि कलचुरियों की कौन कौन सी शाखाएं थी। उम्मीद है आप इस बात को समझने के लिए देखिए तैयार हैं। तो कलचुरी स्वयं को क्या कहते हैं? स्वयं को चंद्रवंशी क्षत्रिय कहते हैं। है वंश के साथ साथ सहस्त्रार्जुन के वंशज मानते हैं। कलचुरियों की दो महत्वपूर्ण, देखिए दो इंपॉर्टेंट शाखाएं थी। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि टोटल दो शाखाएं थी, हमारे मध्य प्रदेश में इनकी दो शाखाएं रही हैं, क्योंकि मैं इस टॉपिक को मध्य प्रदेश के संदर्भ में समझा रहा हूं mppsc से रिलेट करके, इसलिए हम लोग बात कर रहे हैं कि मध्य प्रदेश में इनकी दो शाखाओं के बारे में जानकारी मिलती है। तो इनकी जो पहली शाखा है जिसको बोला जाता है माहिष्मती के कलचुरी। मैं आपसे उम्मीद कर रहा हूं कि आप जो है थोड़ा सा स्टोरी को ध्यान से सुनेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा कि आपको चीज़ें बड़ी आसानी से समझ में आ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल के लिए ये देखिए, ये माहिष्मती है, माहिष्मती के कलचुरी। माहिष्मती वो राज्य था जहां पर प्राचीन काल में हैहय वंश शासन करता था। हैहय वंश की कैपिटल हुआ करती थी माहिष्मती। तो यहाँ पर जो है कलचुरी वंश शासन करता था। अब अगर आप देखें कि जो माहिष्मती यानी खरगोन जिला है, और मध्य प्रदेश में अगर हम बात करें तो ये मध्य प्रदेश के दक्षिण में है, यानी मालवा के नीचे की तरफ ये इलाका आपको मिलेगा। तो यानी ये जो इलाका था माहिष्मती के कलचुरियों का, पहले मैं आपको थोड़ा सा बात बता दूं। तो इस शाखा में अगर हम बात करें, इस शाखा का उदय छठवीं सदी में माना जाता है। कलचुरियों की जो सबसे महत्वपूर्ण और सबसे प्राचीन शाखा थी पहले, वो थी माहिष्मती के कलचुरी। छठवीं सदी में इनका उदय हुआ था। इसके प्रमुख शासक थे जिसमें एक कृष्णराज थे, एक शंकरगण थे और एक बुद्धराज थे। ठीक है, मेन शासक यही है, कृष्णराज, शंकरगण और बुद्धराज। बुद्धराज के शासनकाल में क्या हुआ था कि चालुक्य शासक पुलकेशन द्वितीय ने हमला कर इनके क्षेत्र पर कब्जा कर लिया था और परिणाम स्वरूप क्या हुआ था कि यह माहिष्मती को छोड़कर, यानी जो इनका क्षेत्र था माहिष्मती, इसको छोड़कर यह डाहल प्रदेश की तरफ शिफ्ट हो गए थे। अब मैं आपको बताता हूं, जैसे कि यहाँ पर हम लोगों ने बात की कि जो माहिष्मती के कलचुरी थे इनमें दो तीन ही शासक थे, उसमें एक कृष्णराज थे, एक शंकरगण थे और तीसरे जो शासक थे जिनका नाम हमने पढ़ा बुद्धराज। ठीक है, बुद्धराज एक इंपॉर्टेंट शासक थे जो कि इस डायनेस्टी में शासन करते थे। यानी आप ये समझिए कि अभी हम लोग त्रिपुरी नहीं पहुंचे हैं, उससे पहले की बात कर रहे हैं। तो क्या था कि इस समय भारत, दक्षिण भारत में एक बहुत ही शक्तिशाली शासक शासन करते थे, इनसे उनका राज्य लगा हुआ था और उन व्यक्ति का नाम था बातापी के चालुक्य। क्या बोलते थे उनको? बातापी के चालुक्य। तो बातापी के जो चालुक्य थे और इन्हीं के जस्ट ऊपर इनका राज्य था, यानी ये माहिष्मती था यहाँ पर, तो डेफिनेटली इनमें युद्ध होने की संभावना थी माहिष्मती में। तो जो चालुक्य शासक थे जिनका नाम पुलकेशन सेकंड था, पुलकेशन सेकंड ने क्या किया, इनके राज्य पर हमला कर लिया। ये चालुक्यों के बहुत शक्तिशाली शासक थे। तो पुलकेशन सेकंड ने क्या किया कि इनके राज्य पर अटैक कर दिया। किनके राज्य पर अटैक कर दिया? माहिष्मती। इनके राज्य पर आक्रमण करके इनका जो ये क्षेत्र था इस पर कब्जा कर लिया। तो जब माहिष्मती राज्य पर इन्होंने कब्जा कर लिया, किसने कब्जा कर लिया? जो चालुक्य शासक हैं जिनका नाम है पुलकेशन सेकंड, ये बातापी के चालुक्य राजा थे, कर्नाटक में शासन करते थे। तो अब ये जो इलाका था ये माहिष्मती के जो कलचुरियों का, ये इनको छोड़कर जाना पड़ा। तो यहाँ से जो कलचुरी वंश है वो कहाँ शिफ्ट हो गया? यहाँ से जो कलचुरी वंश है वो शिफ्ट हो जाता है बुंदेलखंड में। पहले मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बता रहा हूँ। तो पहले ये शिफ्ट होता है कालिंजर, जहां पर बुंदेलों का शासन था, सॉरी चंदेलों का शासन था, चंदेल। तो पहले ये कालिंजर की तरफ जाते हैं, परंतु क्योंकि कालिंजर पर चंदेलों का अधिकार हो गया था और फिर प्रतिहारों का भी लगातार हमला हो रहा था, तो कालिंजर का जो इलाका था इनको छोड़ना पड़ा। तभी तो ये कालिंजर से नीचे आकर जो है त्रिपुरी का जो इलाका था वहां पर ये बस गए थे। तो इस प्रकार इनकी जो कहानी है वो त्रिपुरी में जाकर समाप्त होती है। तो बेसिक कहानी ये है कि माहिष्मती में कलचुरियों का पहले शासन था, वहां से पुलकेशन सेकंड द्वारा हमला करके इनको भगाया गया, वहां से भगकर बुंदेलखंड में जाते हैं, बुंदेलखंड में कालिंजर वाले रीजन में अपना राज्य स्टैब्लिश करते हैं, परंतु वहां पर प्रतिहारों के लगातार हमले के कारण, प्रतिहारों के सामंत थे चंदेल, तो उनके विरोध के कारण इनको इस क्षेत्र को छोड़ना पड़ा और फिर ये आ गए त्रिपुरी। अब इसमें कमाल की बात एक और है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखिए वो क्या है, ध्यान से सुनिएगा। माहिष्मती किस नदी के किनारे है? नर्मदा, नंबर वन। त्रिपुरी किस नदी के किनारे है? तो त्रिपुरी का जो त्रिपुरी है ये भी मां नर्मदा नदी के किनारे, यानी ये पवित्र स्थान है, त्रिपुरी नर्मदा नदी के किनारे है। तो ये जो कलचुरी सत्ता है इसका नर्मदा नदी से बड़ा कनेक्शन है।
आप पूरी उसमें देखेंगे कि नर्मदा इनके लिए बड़ी पवित्र हैं। तो ये इनका सौभाग्य था कि प्राचीन काल में जिस माहिष्मती के किनारे ये रहते थे वो नर्मदा के किनारे था, और पुनः इनको एक नर्मदा के किनारे एक पवित्र स्थल प्राप्त हुआ जिसका नाम था त्रिपुरी। तो इस पूरी कहानी में आपको बेसिकली ये बताया गया है कि जो माहिष्मती के कलचुरी थे वो किस तरीके से यहाँ से शिफ्ट कर जाते हैं और फिर त्रिपुरी में स्टैब्लिश हो जाते हैं। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। अब हमारी कहानी शुरू होती है त्रिपुरी से, इसीलिए मैंने आपको त्रिपुरी के बारे में बताया कि त्रिपुरी जो है, जिन्हें चेदी राज्य भी कहा जाता है, डाहल प्रदेश भी कहते हैं, और ये चंद्रवंशी क्षत्रिय थे। अब इस चेदी वंश के या त्रिपुरी वंश के बारे में जानकारी के कुछ हमारे पास इंपॉर्टेंट सोर्स हैं। देखिए, हो सकता है कि आपका जो mppsc prelims है, ध्यान से सुनिएगा, mppsc जो प्रीलिम्स है आप देख रहे हैं, अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख रहे हैं तो उसमें आजकल इस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, हो सकता है आपका प्रश्न यहीं से बन जाए। कैसे, देखिए, यानी आजकल क्या हो रहा है कि एग्जाम में बहुत सारे अभिलेख पूछ लिए जाते हैं, तो कलचुरी वंश के बारे में जानकारी मिलती है युवराज प्रथम का बिल्हारी अभिलेख, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पूरी kalachuri dynasty में सबसे ज्यादा पॉपुलर अभिलेख है ये। किसका है? युवराज प्रथम। हम पढ़ेंगे आगे युवराज प्रथम कौन है। मैं आपको बता रहा हूं कि यहाँ से हमें सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन कहाँ कहाँ से मिलती है। लक्ष्मण राज नाम के जो शासक थे उनका एक कारी तलाई लेख मिला है। कोक्कल द्वितीय थे, ये कोक्कल थोड़ा गलत लिख गया, कोक्कल द्वितीय का मुकुंदपुर लेख मिला है। कर्ण जो थे, लक्ष्मी कर्ण या कर्ण जिन्हें कहते हैं, उनका एक रीवा लेख मिला है, उनका एक काशी लेख मिला है, एक गोहरवा, गोहरवा इलाहाबाद से मिला है। तो ये जो सारे अभिलेख हैं ये कलचुरी वंश के बारे में हमको जानकारी देते हैं। और यश कर्ण का खैरा तथा जबलपुर अभिलेख मिला है। तो ये कुछ अभिलेख हैं जो हमें कलचुरी वंश के बारे में जानकारी देते हैं। हो सकता है कि यही अभिलेख आपसे पूछ लिया जाए, जैसे बिलहारी अभिलेख किसका है, या कारी तलाई अभिलेख किसका है, या फिर पूछ सकते हैं काशी अभिलेख या फिर रीवा अभिलेख किसका है। तो ये अभिलेखीय स्रोत हैं। अगर हम साहित्यिक स्रोतों की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास कुछ किताबें हैं, जैसे कि राजशेखर नामक संस्कृत के बहुत प्रकांड विद्वान हैं जिन्होंने काव्य मीमांसा विद्यसाल भंजका की रचना की थी, और ये रचना की थी उन्होंने कलचुरी शासक युवराज प्रथम के समय। तो उन्होंने युवराज प्रथम के शासनकाल की इसमें जानकारी दी है कि उन्होंने मालवा तथा कलिंग विजय किया था। हेमचंद्र नाम के एक जैन विद्वान थे, उन्होंने एक ग्रंथ लिखा है जिसका नाम है द्वाश्र काव्य, द्वाश्रय काव्य, और इसमें कर्ण तथा पाल शासक विग्रह पाल के बीच में जो है युद्ध हुआ था, इसके बारे में जानकारी हमको मिलती है। अगर हम बिल्हड़ की बात करें जो कि एक बहुत फेमस राइटर थे, इन्होंने विक्रमांक देव चरित्र नाम का एक ग्रंथ लिखा है जिसमें चालुक्य शासक सोमेश्वर प्रथम के संबंधों और कर्ण के संबंधों पर प्रकाश डाला गया है। तो कुल मिलाकर अगर आप कलचुरी वंश को पढ़ना चाहते हैं तो ये अभिलेख अपने पास रखिए, ये किताबें अपने पास रखिए, उसके बाद कलचुरियों में से का, ला, चा और रा, इन सब का मतलब आपको पता चल जाएगा। उम्मीद है आपको ये बेसिक समझ में आया होगा, क्योंकि इसी बेसिक पर अब हमारी कहानी दौड़ेगी और इसी पर हम एक एक करके एक एक शासक को पढ़ेंगे। चलिए तो आइए शुरू करते हैं त्रिपुरी के कलचुरी वंश का पहला शासक। आइए तो जैसा कि हमने बात की कि त्रिपुरी में जो कलचुरी वंश है इसके बारे में एक जानकारी मिलती है कि इस वंश की जो स्थापना की थी वो संस्थापक था इस वंश का, उसका नाम था बामराज। यानी संभवतः बामराज नाम के व्यक्ति के द्वारा जो है कलचुरी में सॉरी त्रिपुरी में कलचुरी राज्य की नींव डाली गई। त्रिपुरी प्लेस का नाम है, kalachuri dynasty का नाम है। डाहल प्रदेश में इन्होंने अपना राज्य स्थापित किया था और इन्होंने जो है त्रिपुरी को अपनी राजधानी बनाया था। ठीक है, इसके बाद कौन कौन शासक गद्दी पर बैठा इसके बारे में जानकारी नहीं है। तो कुल मिलाकर देखा जाए त्रिपुरी के कलचुरी वंश का संस्थापक कौन था? तो बामराज, बामराज देव जिन्हें कहते हैं, त्रिपुरी को राजधानी बनाया और यहीं पर जो है इन्होंने अपनी कैपिटल को स्टेब्लिश कर लिया। अब दिक्कत क्या है कि बामराज के बाद अगर हम बात करें, बामराज के बाद जो एक महत्वपूर्ण शासक कलचुरी के इस डायनेस्टी में हमको देखने को मिलता है उनका नाम है कोक्कल। अब बस एक ही समस्या है, अब वो समस्या क्या है, कोक्कल प्रथम और बामराज के बीच में क्या रिश्ता था ये कह पाना इतिहासकारों के लिए थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि इनके बीच में काफी गैप है और इसके बीच के शासकों के बारे में जानकारी नहीं है। हो सकता है कि ये बामराज का ही वंशज हो कोक्कल प्रथम, या हो सकता है बामराज अलग हो कोक्कल अलग हो, लेकिन ये कह पाना थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन फिर भी अगर मान के चलिए एग्जाम में आएगा तो क्या पूछा जाएगा। अभी तक जब भी एग्जाम में प्रश्न आया है कि त्रिपुरी के कलचुरी वंश का संस्थापक या महत्वपूर्ण शासक कौन था, तो जनरली कोक्कल को ही आंसर माना जाता है। आज तक बामराज देव नहीं पूछे गए। फिर भी आप याद रखिएगा, अगर पूछा जाए त्रिपुरी के कलचुरी वंश का संस्थापक कौन है, दोनों ऑप्शन में हो तो बामराज, अगर बामराज देव नहीं है तो आप कोक्कल को आंसर बता सकते हैं। आइए कोक्कल प्रथम के बारे में हम लोग जानते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि यह कलचुरी वंश का प्रथम महत्वपूर्ण शासक है। देखिए, ऐतिहासिक और महत्वपूर्ण साक्ष्य तो यही, यहीं से मिलते हैं। यानी अगर हम बात करें कोक्कल त्रिपुरी के जो kalachuri dynasty है तो उनका एक सिस्टमेटिक जो हिस्ट्री की जानकारी है वो इन्हीं के शासनकाल से हमको मिलती है। तो क्योंकि इन्हीं के शासनकाल से हमको प्रॉपर जानकारी मिलती है, इसीलिए हम इनको जो है इस डायनेस्टी का वास्तविक संस्थापक कहते हैं।
तो कलचुरी वंश का वास्तविक संस्थापक किसे कहा जाता है? कोक्कल प्रथम को कहा जाता है। ये दो बातें हो गई। तीसरा महत्वपूर्ण पॉइंट है, इसने चंदेल वंश की जो राजकुमारी थी नट्टा देवी, तो चंदेल वंश की नट्टा देवी के साथ अपना विवाह किया था और राष्ट्रकूट शासक कृष्ण द्वितीय को अपना दामाद बनाया एवं भोज प्रथम से युद्ध किया था। बिल्हारी अभिलेख में इनके बारे में कुछ कहा गया है। बिल्हारी अभिलेख इनका नहीं है कोक्कल का, बिल्हारी अभिलेख है इनके वंशज आगे चलकर जो आएंगे जिनका नाम है युवराज। उस अभिलेख में ये कहा जा रहा है कि इसने समस्त पृथ्वी को जीतकर उत्तर में भोज, दक्षिण में कृष्णराज को अपना कीर्ति स्तंभ बनाया। आइए इसको मैं आपको समझाता हूं क्या इसका मतलब है। उम्मीद है आप समझ पा रहे होंगे कि कैसे इनको याद रखना है। देखिए, जब जिस समय ये लोग यानी कलचुरी अपने राज्य का विस्तार कर रहे थे, उस समय कन्नौज में एक बहुत पावरफुल डायनेस्टी शासन कर रही थी जिसको हम लोग कहते हैं प्रतिहार। और इस समय प्रतिहार वंश के जो शासक थे सिरमौर, उनका नाम था मिहिर भोज। ये बहुत ही खतरनाक शासक थे। मिहिर भोज को जनरली हम लोग भोज प्रथम के नाम से जानते हैं। तो ये कन्नौज पे शासन कर रहे थे उत्तर में। अब इसी समय अगर हम दक्षिण की बात करें तो दक्षिण में इस समय जो शासन कर रहे थे उनका नाम था राष्ट्रकूट। दक्षिण में कौन थे? तो दक्षिण में कौन थे? राष्ट्रकूट थे। बात समझिएगा। और ये जो इलाका था, ये वाला जो कन्नौज के अधीन आता था, इसको बोलते थे हम लोग बुंदेलखंड। और बुंदेलखंड में ये शासन कर रहे थे कौन? चंदेल। अब इस समय की अगर हम बात करें तो चंदेल जो हैं वो प्रतिहारों के सामंत थे। सामंत का मतलब है अधीनस्थ अधिकारी, ठीक है। तो इनमें आपस में रिश्तेदारी थी। अब जो हमारा नायक है यानी जो कोक्कल प्रथम है वो कहाँ पर थे? तो कोक्कल प्रथम का जो राज्य है वो यहां पर था, इस जगह पर, ठीक है। ये है कलचुरी राज्य। और कलचुरी राज्य के जो राजा है उनका नाम क्या है? उनका नाम है कोक्कल। तो कोक्कल को यदि अपना राज्य चलाना है व्यवस्थित तरीके से, तो इस समय दो महाशक्तियां थी जिनमें युद्ध हो रहा था। एक तो थे मिहिर भोज यानी राष्ट्र जो प्रतिहार हैं, दूसरे थे राष्ट्रकूट, ठीक है। और इस तरफ अगर कोक्कल के पीछे बात करें तो प्रति, पाल डायनेस्टी भी थी, आपने सुना होगा, त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ था। तो कोक्कल प्रथम के लिए क्या जरूरी था? अब कोक्कल प्रथम ने क्या किया कि अपनी शादी तो चंदेलों के यहाँ कर दी नट्टा देवी के साथ, और खुद की लड़की की शादी जो है वो कर दी राष्ट्रकूट राजा कृष्ण द्वितीय के साथ। अब कृष्ण द्वितीय और कृष्ण जो सेकंड थे वो इनमें भयंकर युद्ध हुआ था। ये आपस में क्या थे? दुश्मन थे। तो इनमें दुश्मन थे मतलब इसका मतलब ये था कि अब जो कोक्कल है वो किसका साथ देगा? वो अपने दामाद का साथ देगा, डेफिनेटली दामाद का साथ देगा। और उनका दामाद कौन है? कृष्ण सेकंड।
अब इसमें दो चीजें हैं, समझना, बताने वाला कोई नहीं है क्योंकि किसी ने ये देखा नहीं कि किसने क्या किया। संभवतः इसके पीछे एक कारण ये हो सकता है कि कोक्कल जो थे उन्होंने कृष्ण सेकंड की सहायता लेकर, क्योंकि राष्ट्रकूट वाज वेरी पावरफुल, तो इनकी सहायता लेकर मिहिर भोज को हराया। मिहिर भोज शासक था उत्तर का और दक्षिण के शासक थे राष्ट्रकूट जिनका नाम था कृष्णराज या कृष्ण। तो इसीलिए बिल्हारी जो अभिलेख है उसमें इनके बारे में, किसके बारे में आप जानते होंगे कि जो राजाओं के अभिलेख होते हैं उनमें अपने राजाओं की तारीफ की जाती है और प्रशंसा की गई है। किसकी? कोक्कल प्रथम की प्रशंसा की गई और प्रशंसा में लिखा है कि इसने समस्त पृथ्वी को जीतकर उत्तर में भोज और दक्षिण में कृष्णराज को अपना कीर्ति स्तंभ बनाया। इसका मतलब ये हुआ कि संभवतः इसने भोज से युद्ध किया और कीर्तिराज से इसके जो कृष्णराज है उनसे इसके अच्छे संबंध थे, इसलिए कोक्कल जो है वो तत्कालीन समय का एक प्रभावशाली और शक्तिशाली शासक था। चाहे तो हराया हो या इसके संबंध हो, दोनों तरीके से ये कहा जा सकता है कोक्कल एक शक्तिशाली शासक था। तो आप ये समझ सकते हैं। तो बिल्हारी अभिलेख किसका है? युवराज प्रथम का है, जिसमें कोक्कल के बारे में लिखा है कि इसने समस्त पृथ्वी को जीतकर उत्तर में भोज और दक्षिण में जो है कृष्णराज को अपना कीर्ति स्तंभ बनाया। यहाँ भोज से मतलब राजा भोज नहीं है गंगू तेली वाले, मिहिर भोज से है। गंगू तेली वाले तो अभी आएंगे, वो अभी आए नहीं हैं। आगे बढ़ते हैं। अब कोक्कल प्रथम के जो थे वो अठारह पुत्र थे। कितने पुत्र थे बच्चों? कोक्कल जो प्रथम था, कोक्कल प्रथम के अठारह पुत्र थे। कितने? अठारह। इन अठारह पुत्रों में, एक सेकेंड, कोक्कल प्रथम के अठारह पुत्रों में से जो सबसे बड़ा था उसका नाम था शंकरगण। तो शंकरगण कौन है? शंकरगण कोक्कल प्रथम का लड़का था, ज्येष्ठ पुत्र। लेकिन एक और बात है, इसका नाम शंकरगण क्यों रखा होगा कोक्कल ने? क्योंकि उसके पूर्वजों में जो उससे पहले आ चुके थे, जो माहिष्मती में जो शाखा थी, वहां पर अगर आप याद करो तो कृष्णराज, शंकरगण और बुद्धराज। यानी ये शंकरगण क्यों नाम दिया उसने अपने बेटों को? क्योंकि इसके पूर्वजों में किसी का नाम था शंकरगण। देखा जाए तो ये द्वितीय है, लेकिन हम इनको शंकरगण ही बोलते हैं। तो अठारह बच्चों में से सबसे ज्येष्ठ पुत्र शंकरगण गद्दी पर बैठा। इसने धवल एवं मुग्ध तुंग की उपाधि धारण की। ये एक इंपॉर्टेंट वर्ड है, हो सकता है आपसे एग्जाम में पूछ लें किस कलचुरी शासक को धवल कहा जाता है या किस कलचुरी शासक ने मुग्ध तुंग की उपाधि धारण की। वो है कोक्कल प्रथम का ज्येष्ठ पुत्र जिसका नाम था शंकरगण। ठीक है, तो कोक्कल प्रथम समझ में आ गए आपको, शंकरगण समझ में आ गए, उम्मीद है आ ही गए होंगे। अब इन शंकरगण के दो पुत्र थे, एक का नाम था बालहर्ष और एक का नाम था युवराज। क्या नाम था? युवराज प्रथम। ठीक है, तो शंकरगण का सबसे पहले जो ज्येष्ठ लड़का है वो गद्दी पर बैठा है, जिसका नाम था बालहर्ष। इसका शासनकाल अल्प रहा, इसके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं है। जानकारी इसलिए नहीं है क्योंकि शासन अल्प रहा तो संभवतः कोई खास ऐसा काम नहीं किया होगा। लेकिन शंकरगण का जो दूसरा पुत्र था जब वो गद्दी पर बैठा, मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं, अगर आप kalachuri dynasty को बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, खासकर MPPSC प्री प्लस मेंस के लिए, तो मेरा आपसे एक निवेदन है, इस डायनेस्टी के तीन चार शासक को आप पढ़ लीजिए, सिर्फ चार। Number one Kokal, number two Yuvraj, number three Gange, number four Lakshmi Karna या कर्ण। और मेंस के लिए दो इंपॉर्टेंट, मेंस के लिए तीन इंपॉर्टेंट है, या तो युवराज या कर्ण या गांगेदेव, चौथा कोकल। तो चार शासकों को अगर आप अच्छे से पढ़ लो, पूरी kalachuri dynasty आपको ऐसा लगेगा जैसे आपकी पॉकेट में है। सच कह रहा हूं मैं। अब पढ़ना कैसे है, या तो किताब से पढ़ लो या कैसे भी पढ़ लो। अगर आपको मेरा लेक्चर पसंद आए तो आप यहां से पढ़ सकते हैं। आइए तो युवराज प्रथम की बात करते हैं। कौन है? यह शंकरगण का दूसरा पुत्र था। पहले पुत्र का नाम बालहर्ष था, जिसका शासन कम रहा। इसने केयूर वर्ष की उपाधि धारण की। तो पहला प्रश्न है कि इसने केयूर वर्ष की उपाधि धारण की, नंबर वन क्वेश्चन हो गया। ये जो भाई साहब हैं वो बहुत ही बड़े जो है कला एवं साहित्य के संरक्षक थे। कि जब भी कोई शासक कला एवं साहित्य का संरक्षक होता है तो उसकी वैल्यू बढ़ जाती कहां पर, मेंस एग्जाम में। यानी जो एग्जामिनर है वो ऐसे शासक को हमेशा प्रायोरिटी देता है जिसका आर्ट एंड कल्चर को लेकर बड़ा रोल रहा हो। तो यह कला एवं साहित्य का संरक्षक था। इसी के समय प्रसिद्ध कवि जिनका नाम राजशेखर है, जो संस्कृत के बहुत बड़े विद्वान थे, ये कन्नौज को छोड़कर त्रिपुरी आए। इन्हीं के दरबार में रहते हुए उन्होंने दो किताबें लिखी, एक का नाम काव्य मीमांसा था और एक का नाम था विद साल भंजका। दूसरा बड़ा महत्वपूर्ण, ये एग्जाम ओरिएंटेड पॉइंट है। तो काव्य मीमांसा और विदसाल भंजिका किसने लिखी है? राजशेखर ने लिखी। ये राजशेखर बहुत पहुंचे हुए कवि हैं। राजशेखर पहले रहते थे कन्नौज में, कन्नौज में जहां पर प्रतिहार राजाओं का शासन था। तो कन्नौज में एक राजा थे जिनका नाम था महेंद्रपाल, जो मिहिर भोज का लड़का था महेंद्रपाल, उनके दरबार में रहते थे। तो इनके दरबार में रहते हुए राजशेखर ने कुछ किताबें लिखी थी। राजशेखर की दो किताबें आप और याद रख लीजिए, एक का नाम बाल रामायण है और एक का नाम है कर्पूर मंजरी। तो बाल रामायण, कर्पूर मंजरी, दो ये हो गई और दो इधर हो गई। तो इन दो किताबों की रचना उन्होंने की थी प्रतिहार शासक महेंद्रपाल के दरबार में, जिसमें बाल रामायण में उन्होंने जो है इनकी प्रशंसा की है। किनकी प्रशंसा की है ये आपसे पूछा जा सकता है। देखिए प्रश्नों की प्रकृति को समझिए। हो सकता है आपसे पूछें कि राजशेखर ने बाल रामायण में किसकी प्रशंसा की, तो आंसर होगा महेंद्रपाल। कौन है? कन्नौज के प्रतिहार शासक थे। बाल रामायण में लिखते हैं राजशेखर के महेंद्रपाल किसी से नहीं डरते थे, ये ऐसे राजा थे जिन्हें हम निर्भय राज, निर्भेंद्र कह सकते हैं। और एक और बात कही है बाल रामायण में राजशेखर ने, उन्होंने कहा है कि कन्नौज इतना समृद्ध राज्य था कि उसकी नकल दूसरे राज्य के लोग कर, किया करते थे। मतलब कन्नौज के लोग इतने ज्यादा संपन्न थे, इतने ज्यादा अच्छे थे, उनका इतना ज्यादा फैशन था कि लोग कॉपी करते थे उनको। बाल रामायण में, बाल रामायण में उन्होंने महेंद्रपाल को निर्भयराज कहा है। अब वो कहाँ आ गए? महेंद्रपाल का पतन हो गया तो वो आ गए अब किसके दरबार में? युवराज प्रथम। अब युवराज के आए, युवराज के यहाँ आ गए तो कवियों की एक खूबी थी, जिसकी खाते थे उसकी बजाते भी थे, क्योंकि अगर नहीं बजाएंगे तो पैसा कम मिलेगा। इसीलिए इन्होंने इनके दरबार में रहते हुए काव्य मीमांसा और विदसाल भंजिका लिखी। राजशेखर द्वारा विदसाल भंजिका में युवराज प्रथम को नाम दिया गया उज्जैनी भुजंग। उज्जैनी भुजंग किसको कहा गया है? राज, युवराज प्रथम को। तो राजशेखर विदसाल भंजिका नामक जो पुस्तक लिख रहे हैं उसमें जो है युवराज प्रथम को क्या कह रहे हैं? उज्जैनी भुजंग, अर्थात उज्जैन को जीतने वाला। तो इस बात का सूचक है यह शब्द कि उसने मालवा यानी उज्जैन को जीता था। तो देख लो आप राजशेखर को, उनके दरबार में हैं तो बाल रामायण लिख रहे हैं और बाल रामायण में महेंद्रपाल की तारीफ पे तारीफ करते जा रहे हैं। युवराज के आए तो विदसाल भंजिका में लिख रहे हैं कि जो युवराज है उन्होंने मालवा को जीता था, इसीलिए उन्हें उज्जैनी भुजंग कह रहे हैं। तो युवराज प्रथम के दो टाइटल हो गए, एक केयूर वर्ष, एक उज्जैनी भुजंग। और इनके दरबार में सबसे महत्वपूर्ण जो व्यक्ति हैं उनका नाम है राजशेखर, जो संस्कृत के प्रकांड विद्वान थे। उम्मीद है राजशेखर के प्रश्न भी आप सॉल्व कर देंगे, युवराज प्रथम को भी आप बता देंगे। लेकिन युवराज प्रथम अभी खत्म नहीं हुए हैं, युवराज प्रथम के आगे की बातें हम लोग करते हैं। देखिए युवराज प्रथम के बारे में अगर हम बात करें तो युवराज शैव मतानुयायी थे, यानी शिव जी के भक्त थे। अच्छा, एक मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, जितने भी कलचुरी शासक हैं सबके सब शैव भक्त थे, बस याद नहीं करना आपको। क्या थे? सब के सब शिव भक्त थे। आप देख लो, कुक्कल ने अपने लड़के का नाम शंकर गण रखा, शंकर यानी महादेव से रिलेट करता है। सभी के सभी शासक शैव अनुयायी थे। उसने शैव संतों को दान दिया एवं उनके निवास के लिए अनेक मठों का निर्माण करवाया। उसने डाहल मंडल, कहते हैं कि डाहल मंडल के एक बहुत बड़े शिव संत थे, शैव भक्त थे, जिनका नाम था सद्भाव शंभु। हो सकता है ये वर्ड इस बार एग्जाम में पूछ लें। सद्भाव शंभु कौन है? डाहल प्रदेश के बहुत बड़े शैव भक्त थे। कहा जाता है कि युवराज ने इनको तीन लाख गांव दिए थे दान में। तीन लाख, तीन हजार भी नहीं, तीन लाख गांव दान में दिए। पता है आपको सुनकर कैसा लग रहा होगा? आपको लग रहा होगा कि ये अतिशयोक्ति है। नहीं भाई साहब, ये अतिशयोक्ति नहीं है। उस समय कलचुरियों की जो सत्ता थी वो विस्तार में थी और उनके पास बहुत बड़ा क्षेत्र था। ठीक है, तो संभवतः ये बात सच है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, युवराज ने जबलपुर के भेड़ाघाट में चौसठ योगिनी मंदिर बनवाया था, जिसे आप गोलकी मठ मंदिर भी कहते हैं। तो देखिए चौसठ योगिनी जो मंदिर है वो हमेशा शक्ति की आराधना में बनवाया जाता है। शक्ति कौन? शिवजी की जो धर्म पत्नी है। तो याद रखिएगा चौसठ योगिनी जो मंदिर है जबलपुर के भेड़ाघाट का, वो भी युवराज प्रथम ने बनवाया था।
अब हम दो बातें और इनके बारे में बात करेंगे। युवराज प्रथम की एक पत्नी थी जिनका नाम है नोहला देवी, चालुक्य वंशी कन्या थी। इन्होंने दमोह में नोहलेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। तो दमोह के नोहलेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ये नोहलेश्वर मंदिर भी आपको क्या लग रहा है किसका होगा? शिव जी का होगा, शैव भक्त हैं। इसके अलावा बिलहारी, जबलपुर, कारीतलाई, कटनी, गुरगी, रीवा में अनेक शिव मंदिरों का निर्माण करवाया था। ठीक है, मुझे लगता है ये जो बिलहारी है वो कटनी में ही है, यहाँ थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिएगा आप, ये कटनी में आता है तो शायद पुराना डाटा लिखा होगा। तो इसके अलावा इन्होंने कई सारे शैव मंदिरों का निर्माण करवाया था। कुछ मंदिर बिलहारी में, कारीतलाई में और गुरगी में भी बनवाए थे। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसने भाक मिश्र, भाक मिश्र जो है एक ब्राह्मण थे, भारद्वाज गोत्रीय, इनको अपना प्रधानमंत्री बनाया था। तो अब मान के चलिए आपसे ये पूछा जाए कि युवराज प्रथम की उपलब्धियों को बताइए। MPPSC मेंस में अगर युवराज प्रथम के बारे में पूछा जाए, आपको नहीं लगता कि आपके पास इतना डाटा हो गया कि आप युवराज प्रथम को समझा सकते हैं? मुझे ऐसा लगता है कि आप बता देंगे। अच्छा, एक चीज और देखते हैं हम लोग, ये जो युवराज प्रथम है इनकी कुछ राजनीतिक बात तो कर लें, हमने अभी इनकी राजनीति के बारे में बात नहीं। तो देखें तत्कालीन समय की तीन शक्तियां थी, जैसा कि आप देख सकते हैं, चंदेल शासक यशोवर्मन, ठीक है, ये हैं कलचुरी शासक युवराज, और नीचे हैं राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय। तो हुआ ये था कि चंदेलों ने इनके राज्य पर हमला कर दिया था, सियक पर, सॉरी युवराज पर, क्या नाम है इनका, युवराज नाम है। तो युवराज का जो है तत्कालीन दो लोगों से संघर्ष हुआ, एक चंदेल शासक यशोवर्मन से युद्ध हुआ था, ठीक है, और इस संघर्ष में युवराज देव पराजित हुए थे। डेफिनेटली जो यशोवर्मन है वो ज़्यादा शक्तिशाली थे, और कहते हैं कि राष्ट्रकूटों ने भी जो है इनको हराया था। पहले राष्ट्रकूटों से वैवाहिक संबंध थे, आप देख ही रहे, लेकिन हमला कर दिया था, तो इनको जो है पराजित होना पड़ा था। किनसे? इन दोनों शक्तियों से पराजित होना पड़ा था। परंतु ये इन्होंने हार नहीं मानी और बाद में जो है अपने हारे हुए राज्यों को जीत लिया था। तो युवराज प्रथम अब आपके सामने है, उनकी राजनीतिक अगर आपको विशेषताएं लिखनी तो आप बता सकते हैं कि युवराज जो देव थे उन्होंने चंदेल शासक यशोवर्मन से युद्ध किया, हालांकि वो पराजित हुए। युवराज देव पर राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय ने आक्रमण किया था जिसमें वो हार गए थे, ये उनकी हार है। और इसके अलावा जिन पर उनका बस चला होगा उन्होंने इनको जीत लिया होगा। संभवतः युवराज देव कंप्लीट होते हैं। उम्मीद है आपको युवराज देव समझ में आए होंगे। युवराज देव के बाद जो गद्दी मिलती है वो मिलती है लक्ष्मण राज को। युवराज देव के जो पुत्र है उनका नाम क्या था? लक्ष्मण राज। तो लक्ष्मण राज गद्दी पर बैठे। इनकी उपलब्धि क्या है कि इन्होंने उड़ीसा पर आक्रमण कर एक विशेष नाग को प्राप्त किया था जिसका नाम था कालिया नाग। कालिया नाग से यहाँ मतलब है, कालिया नाग एक ऐसा आभूषण था जिसमें ये था तो नाग, लेकिन इसमें हीरे मोती जवाहरात जड़े हुए थे, तो ये बहुत महंगा था।
तो ये उड़ीसा के एक मंदिर से लेकर आए थे और क्योंकि ये शिव भक्त थे तो इन्होंने बाद में से किस मंदिर को दान कर दिया था? गुजरात का जो सोमनाथ मंदिर है उसमें इसको दान कर दिया था। तो ये अकेला प्रश्न ऐसा है जो बन सकता है और यह भी शैव मतानुयायी थे, अर्थात शिव भक्त थे। जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, ये तो आपको याद ही नहीं करना है। ज्यादातर जो कलचुरी शासक थे वो शैव भक्त थे। उम्मीद है लक्ष्मण राज आपको समझ में आ गए होंगे। लक्ष्मण राज के बाद जो गद्दी पर बैठे उनका नाम था युवराज द्वितीय। तो युवराज जो द्वितीय हैं वो कौन है? ये लक्ष्मण राज के उत्तराधिकारी थे, उनके पुत्र थे। तो इसी के समय जो है परमार शासक मुंज ने कलचुरी राज्य पर आक्रमण किया तथा त्रिपुरी पर कुछ समय के लिए कब्जा कर लिया और युवराज द्वितीय जो है कलचुरी यानी राज्य त्रिपुरी छोड़कर भाग गए। तो एक इंपॉर्टेंट प्रश्न, ये बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा कि किसके शासनकाल में परमार शासक मुंज ने कलचुरी राज्य पर आक्रमण करके अधिकार कर लिया था। तो आपको बताना है वो कौन थे? वो थे युवराज द्वितीय। किसने हमला किया था? मुंज ने। तो मुंज ने आक्रमण किया, त्रिपुरी पर कब्जा कर लिया और जो युवराज द्वितीय थे राजधानी छोड़कर भाग गए। देखिए दो बातें, युवराज प्रथम एक अच्छे फेमस महान शासक हैं। युवराज द्वितीय के बारे में कहा जाता है कि क्योंकि इन्होंने राज्य को छोड़ दिया था विपत्ति के समय, इसलिए बाद में इनके मंत्रियों ने इनको हटा दिया और इनकी हत्या करवा दी और इनके पुत्र को गद्दी पर बैठाया, जिसको इतिहास में हम लोग कोक्कल द्वितीय कहते हैं। तो कोक्कल द्वितीय कौन है? तो कोक्कल द्वितीय थे युवराज द्वितीय के पुत्र। तो ये युवराज द्वितीय के पुत्र थे। जब ये गद्दी पर बैठे तो ये अपने पूर्वज यानी कोक्कल जो फर्स्ट थे वो बहुत ग्रेट व्यक्ति थे, तो उनके नाम पर इन्होंने शासन किया, यानी उनके टाइटल टू है इनका। तो यह मंत्रियों के द्वारा गद्दी पर बैठाए गए, यानी कलचुरी राज्य के मंत्रियों द्वारा इन्हें उत्तराधिकारी बनाया गया। इन्होंने इन्होंने अपने राज्य को पुनर्गठित किया था। कैसा किया था? अपने राज्य को पुनर्गठित किया था, अर्थात जो कलचुरी राज्य परमारों के आक्रमण की वजह से क्षतिग्रस्त हो गया था, उस राज्य को दोबारा से किसने मजबूत बनाया? तो वो थे कोक्कल द्वितीय। उम्मीद है आपको यहां तक समझ में आया होगा। देखिए जो परमार थे ना मालवा के, वो इनके सबसे बड़े दुश्मन थे, क्योंकि ये इनके बगल में ही थे। ये भी इस समय अपना उत्कर्ष कर रहे थे और ये था कलचुरी राज। ये क्या था? कलचुरी राज। तो कलचुरी राज्य पर हमला कर दिया था परमार शासक मुंज। बहुत ही ग्रेट रूलर हैं, आप मुंज की कहानी पढ़ेंगे कल के लेक्चर में। तो यहाँ पर हमला कर दिया था इन्होंने। तो पहले युवराज जो सेकंड थे वो भाग गए थे और युवराज सेकंड के भागने के बाद उनके मंत्रियों ने कोक्कल सेकंड को गद्दी पर बिठा दिया था। तो अब कोक्कल द्वितीय गद्दी पर बैठे तो इन्होंने अपने राज्य यानी कलचुरी राज्य को थोड़ा सा मजबूत कर लिया था। कौन कौन से शासक हम लोगों ने पढ़ लिए?
कोक्कल प्रथम, ठीक है, जो इंपॉर्टेंट थे। उसके बाद हम लोगों ने बात की शंकरगण, बालहर्ष, बालहर्ष के बाद युवराज देव, युवराज देव के बाद लक्ष्मण राज, लक्ष्मण राज के बाद युवराज द्वितीय और कोक्कल द्वितीय। अब आते हैं वो जिनके आने से kalachuri dynasty जो है वो एक तरीके से संचार उत्साह से भर गई। आइए बात करते हैं कलचुरी सत्ता के एक बहुत बड़े और शक्तिशाली शासक से, जिनका नाम है गांगेयदेव। क्या नाम है? गांगेयदेव। तो अब हम लोग बात करेंगे कलचुरी सत्ता का उत्कर्ष देखेंगे, यानी अभी तक जो कलचुरी लोग हैं वो शासन तो कर रहे हैं, लेकिन उन्होंने उतना ज्यादा अपना एक ऑरा क्रिएट नहीं कर पाया जितना अब उनका होने वाला है। देखिए, कलचुरी शासकों में जितने भी शासक हुए उनमें एक तरफ एक तराजू में सारे कलचुरी शासकों को रख दो, गांगेयदेव को भी रख दो, और उसके बाद एक तराजू में बिठा दो हमारे आने वाले नेक्स्ट शासक को, जिनका नाम है कर्ण या लक्ष्मी कर्ण। आपको पता है पलड़ा किसका भारी होगा? यानी एक तराजू में किसको बैठाने की बात कर रहा हूं? कोक्कल प्रथम, शंकरगण, वालहर्ष, युवराज प्रथम, युवराज द्वितीय, लक्ष्मण राज, कोक्कल द्वितीय और गांगेयदेव। और दूसरे पलड़े में बिठा दो किसको? कर्णदेव को। और तराजू जो है किसका भारी रहेगा? कर्णदेव का। तो कर्णदेव को समझने से पहले हम लोग थोड़ी सी बात करेंगे यहाँ पर गांगेयदेव। गांगेयदेव विक्रमादित्य कौन है? देखिए, गांगेयदेव विक्रमादित्य कौन थे, इनके बारे में हम लोग समझते हैं। यह कोक्कल द्वितीय का पुत्र एवं उत्तराधिकारी था। बहुत ही शक्तिशाली शासक थे गांगेयदेव, इसीलिए यहाँ से कलचुरी सत्ता का उत्कर्ष होता है। यह कलचुरी वंश का प्रतापी एवं शक्तिशाली शासक था। सबसे प्रतापी नहीं है, सबसे प्रतापी कर्ण है, लेकिन प्रतापी एवं शक्तिशाली शासक थे जिनका नाम था क्या? गांगेयदेव। इनका ये टाइटल है, इनको आप ऐसे याद रखोगे तो कंफ्यूजन नहीं होगी। किस कलचुरी शासक ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की? गांगेयदेव विक्रमादित्य। कुछ और बातें करते हैं। यह परमार शासक भोज एवं चंदेल शासक विद्याधर दोनों से पराजित हुए। कोई बात नहीं, किसी से हारे तो किसी को हराया भी होगा। तो ये भोज एवं चंदेल शासक विद्याधर दोनों के समकालीन थे। इसने परमार शासक भोज एवं चोल शासक राजेंद्र प्रथम के साथ मिलकर एक संघ बनाकर कल्याणी के चालुक्य शासक जयसिंह, वैसे ये जयसिंह द्वितीय हैं, जयसिंह द्वितीय पर आक्रमण कर दिया था। जयसिंह द्वितीय पर क्या किया था? आक्रमण किया था। हालांकि इस आक्रमण में जो कलचुरी, जो कल्याणी के शासक थे जयसिंह द्वितीय, उन्होंने इनको, इन लोगों को डिफीट कर दिया था। अब इसकी, इनकी स्टोरी समझाने के लिए हमको एक चार्ट बनाना पड़ेगा, ऐसे आपको समझ में नहीं आएगा, फिर भी प्रयास करते हैं आपको समझ में आ जाए। विद्याधर ने जब परमार शासक भोज पर हमला किया तब गांगेयदेव ने भोज का साथ नहीं दिया और भोज हार गए। भोज ने गुस्से में आकर गांगेयदेव पर हमला कर उन्हें पराजित कर दिया। इनने लक्ष्मी की आकृति वाले जो हैं सोने के सिक्के चलाए थे। यह शैव धर्म के अनुयायी थे।
इसने शैव मंदिरों एवं मठों का निर्माण करवाया था और इसने महाराजा धीराज, परमेश्वर एवं महामंडलेश्वर जैसी उपाधियां धारण की थी। तो ओवरऑल ये तो हो गए भाई गांगेयदेव के मेन मेन पॉइंट, लेकिन गांगेयदेव को थोड़ा सा हम समझते हैं। आइए एक स्लाइड ले लें हम लोग खाली। ये इसको बहुत ध्यान से सुनना आप, मैं आपको ये तीन डायनेस्टी में पढ़ाता हूं, लेकिन आप यहां भी समझ जाइएगा। पहले देखिए ये है एक राज्य जिसको हम लोग बोल रहे हैं बुंदेलखंड। ध्यान से देखते जाइएगा, बुंदेलखंड में शासन करते हैं चंदेल। तो बुंदेलखंड में कौन है? चंदेल। और चंदेलों के इस समय जो शासक हैं उनका नाम है विद्याधर चंदेल। विद्याधर सबसे खतरनाक शासकों में से एक शासक है जिनका नाम है विद्याधर। इनके दक्षिण में एक राज्य था जिसको हम लोग बोल रहे हैं कलचुरी। ये है कलचुरी। और इस कलचुरी राज्य के जो शासक हैं वर्तमान में उनका नाम है गांगेयदेव। ठीक है। और इसी समय जो एक और राज्य है जिसका नाम है मालवा, ये रहा मालवा। और मालवा इधर को है बुंदेलखंड, लेकिन ये तो हम समझ रहे हैं मालवा। और मालवा में परमार शासक शासन कर रहे हैं जिनका नाम है भोज। क्या नाम है? भोज। अब बात यहीं खत्म हो जाती तो अच्छा था, मगर ये हो ना सका। और इनके नीचे एक और व्यक्ति हैं, एक सेकंड, इनके नीचे एक और राज्य था जिसका नाम था कल्याणी के चालुक्य। ये दक्कन में शासन करते थे। उम्मीद है आपको दिख रहा होगा ये कलर, अगर नहीं दिख रहा है तो हम इसको रेड से कर देते हैं। कल्याणी के चालुक्य, क्या नाम था? कल्याणी के चालुक्य। और यहाँ के राजा का नाम था जयसिंह। जयसिंह। अब जरा स्टोरी को समझिएगा थोड़ी देर के लिए। ये आप लोगों ने इतिहास में एक बात पढ़ी होगी कि दो पड़ोसी कभी अच्छे दोस्त नहीं होते। इनमें और इनमें यहाँ पर जो है रेड लाइन थी, रेड क्लिफ जैसे समझ रहे हो ना, हमेशा संघर्ष होता रहता था भयंकर। उसके पीछे एक कारण था, कारण को ध्यान से सुनना। भले ही ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूँ लेकिन आपको इसमें एक एक इंपॉर्टेंट बात बारीकी से बता रहा हूँ। इनके बीच झगड़े का कारण क्या था कि आपने राष्ट्रकूटों का नाम सुना, राष्ट्रकूट जो अभी है नहीं, राष्ट्रकूटों का पतन हो चुका था। राष्ट्रकूटों के उत्तराधिकारी कहलाते थे ये। ये खुद को क्या कहते थे कि हम जो हैं वो राष्ट्रकूटों के वैलिड उत्तराधिकारी हैं, यानी राष्ट्रकूटों के सामंत थे और इन्हीं लोगों के द्वारा यानी कल्याणी के चालुक्यों ने ही राष्ट्रकूटों को हराया था और उनके राज्य पर अधिकार कर लिया था। अब क्योंकि जो परमार थे मालवा के, ये भी इन्हीं से स्वतंत्र हुए थे, ये भी किन्हीं से स्वतंत्र हुए थे, राष्ट्रकूटों से स्वतंत्र हुए थे।
तो ये जो मालवा वाला इलाका था जिसमें मालवा का परमार डायनेस्टी शासन करती थी, ये जो परमार थे वो किनसे स्वतंत्र हुए? राष्ट्रकूटों से। ये खुद को जो है राष्ट्रकूटों का उत्तराधिकारी कहते थे। तो ये जो चालुक्य थे ना, ये मालवा पर अपना पैतृक दावा ठोकते थे। कितने लोगों को ये बात समझ में आ गई? यानी कल्याणी के चालुक्यों का कहना था कि मालवा हमारा है, हमारा था, हमारा रहेगा। मालवा में कौन शासन कर रहा है? मालवा में शासक कर रहे हैं, शासन कर रहे हैं परमार। हालांकि परमार भी राष्ट्रकूटों से स्वतंत्र हुए हैं, लेकिन क्योंकि क्योंकि ये जो राष्ट्रकूट राज्य था इसको कैप्चर किसने किया था? पूरा कल्याणी के चालुक्यों ने। इसीलिए ये लोग दावा करते थे कि मालवा हमारा है और इसीलिए लगातार ये हमला करते थे परमारों पर। ठीक है, तो ये इनके बीच झगड़े का कारण शुरू से ही था। मतलब जैसे एक बात कहूँ ना, ये दोनों साथ साथ चले। जैसे इनकी स्टोरी में अगर आप चाहो तो भारत और पाकिस्तान डाल सकते हो। कैसे? भारत और पाकिस्तान साथ साथ आजाद हुए, हुए कि नहीं हुए अंग्रेजों से, और उनमें साथ साथ लड़ाई हुई। सेम कहानी इनकी है, राष्ट्रकूटों से स्वतंत्र हुए थे और दोनों जो है भयंकर लड़ाई हुई। आपने सुना होगा परमार शासक मुंज और यहाँ का जो शासक था तैलप, उसमें सात बड़े युद्ध हुए थे जिसमें छह बार मुंज जीते थे, सातवीं बार में तैलप ने हत्या कर दी थी। तो वो कहानी हम पढ़ेंगे परमार डायनेस्टी में। तो ये युद्ध चल रहा था इनके बीच में। अब ये स्टोरी यहाँ क्यों सुना रहा हूं आपको, तो क्या हुआ था कि भोज जो थे, ध्यान से सुनिएगा, भोज ने क्या किया, क्योंकि भोज के सबसे बड़े दुश्मन कौन थे? जयसिंह द्वितीय। तो भोज ने क्या किया, गांगेदेव से एक बात कही कि हमसे तुम दोस्ती कर लो और ये हंसी गलती कर लो। इसका मतलब ये है कि मित्रता कर लो। क्यों? क्योंकि इनको जो गांगेदेव थे इनके लिए भी खतरा थे चालुक्य, तो दोस्ती कर ली। और दक्षिण में चोल शासन करते थे तमिलनाडु में, चोलों का नाम सुना होगा आपने, चोल। और यहाँ का राजा था राजेंद्र प्रथम। तो राजेंद्र प्रथम को भी जो है भोज ने ऑफर दिया दोस्ती का, बोला हमसे दोस्ती कर लो। इन तीनों ने मिलकर एक संघ बनाया था। क्या बनाया था? संघ। और इस संघ में कौन कौन शामिल था? गांगेदेव, भोज और राजेंद्र। अब सवाल आपका ये होना चाहिए, भैया चोलों को क्या दिक्कत है? चोलों को दिक्कत नहीं है, क्योंकि जो कहानी परमारों के और चालुक्य के बीच में, वही कहानी इनके बीच में थी, चोल और चालुक्य के बीच में। इनके बीच में भी यहाँ पर युद्ध चलता रहता था दक्षिण भारत में, ये संघर्ष चलता रहता था। तो इन्होंने जो क्या किया, दुश्मन का दुश्मन दो, दो दोस्त होता है, यानी चालुक्यों के दुश्मन कौन थे? चोल। और चालुक्यों के दुश्मन कौन थे? भोज, यानी परमार। तो परमार शासक भोज और राजेंद्र वन और गांगेदेव ने मिलकर, तीनों ने मिलकर जयसिंह पर हमला किया। अब आप ये सोच रहे होंगे तीनों बहुत शक्तिशाली, तीनों ने हमला किया कि जयसिंह जो सेकंड था बहुत क्लेवर व्यक्ति था, उसने तीनों के आक्रमण को विफल कर दिया और शांति से निकल गया। तो इनका जो संघ जिसका उद्देश्य था जयसिंह को हराना, वो नहीं हरा पाया। तो इनका संघ क्या हो गया? टुकड़े टुकड़े हो गए, टूट गया वो। राजेंद्र अपने राज्य में व्यस्त, गांगेदेव अपने राज्य में व्यस्त, परमार अपने राज्य में व्यस्त। इसी समय एक और कहानी हुई।
भोज के साथ दिक्कत क्या हुई कि भोज जब अपने आप को स्टैब्लिश कर रहे थे उसी समय ऊपर से एक दबाव आ रहा था और ऊपर से दबाव लेकर आ रहे थे विद्याधर। विद्याधर भी बहुत खतरनाक शासक थे। तो विद्याधर ने इन पर हमला कर दिया। किन पर हमला कर दिया? परमारों पर अटैक कर दिया। जब उन्होंने परमारों पर अटैक किया तो भोज ने गांगेदेव से मदद मांगी। गांगेदेव की तरफ बड़ी उम्मीदों से देखा और कहा, एक बार आजा भाई, मदद कर दे। गांगेदेव नहीं आया, गांगेदेव ने मदद नहीं की तो परमार शासक जो है हार गए भोज और उन्होंने जो है विद्याधर को पैसे वैसे देके अपनी जान बचाई, उनकी अधीनता स्वीकार कर ली। अब भोज को गुस्सा आ रहा है कि नीचे वाला दुश्मन मैं हरा नहीं पाया, ऊपर वाले से मैं हार गया, तो अब उनके पास विकल्प, उनका जो एक फ्रस्ट्रेशन और गुस्सा था वो पूरा का पूरा लेकर उन्होंने निकाल दिया किस पर? गांगेदेव पर। तो इस प्रकार उन्होंने गांगेदेव को हराया था। अब ये गांगेदेव की भी कहानी क्या है कि विद्याधर ने भी इसको हराया था, तो बेचारे की दो कहानी ये है कि दोनों से हारा, और वो उसको वो गाना पसंद था कि हारे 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 हम तो दिल से हारे। तो गांगेदेव के बारे में आपको क्या याद रखना है कि चंदेल शासक विद्याधर और मालवा के परमार शासक भोज से पराजित हुए थे, ये आपको याद रखना वेरी इंपॉर्टेंट। चंदेलों के अभिलेखों में ये कहा गया है कि विद्याधर के ये दोनों क्या थे, दोनों आंखें थी, भोज और गांगेदेव, उनकी अधीनता स्वीकार कर रखी थी। विद्याधर वेरी पावरफुल, ठीक है। बाकी हम जब परमार पढ़ेंगे तब आपको ये पूरी स्टोरी समझ में आएगी। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा कि जो गांगेदेव हैं वो विद्याधर और भोज दोनों से पराजित हुए थे। उन्होंने भोज का साथ दिए थे, पहले वो मित्र बने थे, बाद में उनके शत्रु बन गए थे, ठीक है। इन दोनों से हारने के बाद जब विद्याधर की मृत्यु हो गई तो गांगेदेव ने अपने आप को थोड़ा ताकतवर कर लिया था और गांगेदेव ने जो है अपनी शक्ति का विस्तार किया और उन्होंने बंगाल बिहार की तरफ और काशी की तरफ हमले करके जो है काफी सारे एरिया को जीत लिया था। तो कुल मिलाकर कहें तो इन्होंने भी एक बड़ा राज्य का निर्माण किया था। भले ही ये अपने पड़ोसियों से हार गए, लेकिन इन्होंने जो है अपने पड़ोसी जो पूर्व की तरफ थे उनको हराया था। तो गांगेदेव से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपके बनते हैं। नंबर वन, विक्रमादित्य किसे कहते हैं? तो विक्रमादित्य, एक और बात है, गांगेदेव को एक अभिलेख है कलचुरियों का खैरा अभिलेख, खैरा अभिलेख में ये टाइटल दिया गया है। तो गांगेदेव को खैरा अभिलेख में क्या कहा गया है? खैरा अभिलेख में कहा गया है विक्रमादित्य। मैंने स्टार्टिंग में ही आपको अभिलेख बता दिए किसका अभिलेख है, कौन सा अभिलेख है, वो आप ध्यान से देख लीजिएगा। तो ये है गांगेदेव विक्रमादित्य। उम्मीद है आपको समझ में आए होंगे गांगेदेव विक्रमादित्य। ये भी अपने पिता की भांति या अपने पूर्वजों की भांति शैव धर्म के अनुयायी थे। इनकी जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो आपको ये याद रखनी है कि इन्होंने एक टाइटल धारण किया था, वो है विक्रमादित्य का। और कलचुरी शासकों में सबसे इंपॉर्टेंट बात जो इन्होंने की है वो देवी लक्ष्मी की आकृति वाले सिक्के चलाए थे। तो लक्ष्मी की आकृति वाले सिक्के जारी करने वाला कलचुरी शासक कौन था? वो थे गांगेदेव। गांगेदेव किसके पुत्र हैं? कोकल द्वितीय के पुत्र हैं, ठीक है। इन, ये किसके समकालीन थे? विद्याधर और भोज के समकालीन थे। दोनों से पराजित हुए, परंतु इन्होंने अपने राज्य का विस्तार फिर भी किया, ये आप बता सकते हैं। इनके, इन्होंने अनेक शैव मंदिरों और मठों का निर्माण करवाया था। इन्होंने जो है महाराजा अधिराज परमेश्वर और महामंडलेश्वर की उपाधि धारण की थी। गांगेदेव के बारे में एक बात कही जाती है कि गांगेदेव ने अपनी सौ पत्नियों के साथ जो है संन्यास धारण कर लिया था और जो है अपने प्राण त्याग दिए थे सौ वाइफ के बाद के साथ, ठीक है। उम्मीद है आपको kalachuri dynasty का ये पार्ट वन पसंद आया होगा। देखिए पार्ट वन में हमने कलचुरी वंश के प्रारंभिक इतिहास के बारे में बात कही और यहाँ पर हमने बहुत कुछ देखा। ये जो मैं आपको अभिलेख ये स्रोत बार बार दिखा रहा हूँ, ये अभिलेख देखो, ये लिखा है ना यशकर्ण का खैरा तथा जबलपुर अभिलेख, है ना, ये सारी चीज़ों को आप बहुत ध्यान से पढ़िए। पार्ट टू में हम लोग कर्ण को पढ़ेंगे और उसका टाइटल होगा कि इसे मध्य भारत का हिंदू नेपोलियन क्यों कहते हैं कर्ण को। तो जो हमारा पार्ट टू होगा वो स्पेशली कर्ण पर आधारित होगा, जिसमें आधा घंटे की क्लास में हम लक्ष्मी कर्ण और कर्ण को समझेंगे, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है। लेक्चर ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए कर्ण को हम पार्ट टू में कवर करेंगे। उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा और आप जो है इस लेक्चर को पसंद करेंगे, ठीक है। अगर आप ऐसे ही देखिए, अगर आप ऐसे ही अनअकैडमी पर mppsc और VYAPAM की तैयारी करना चाहते हैं तो आप अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड कर सकते हैं और अनअकैडमी के माध्यम से आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं, ठीक है। देखिए अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, प्ले स्टोर पर जाना है, अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है, उसके बाद अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करना है। अपना मोबाइल नंबर रजिस्टर करने के बाद गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है, अपनी कैटेगरी यानी आपको अपना गोल सेलेक्ट करना है MPPSC and VYAPAM. MPPSC and VYAPAM select करने के बाद जो है आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, सर्च ऑप्शन में मेरा नाम सर्च कर सकते हैं, हरि सिंह राजपूत, ठीक है। स्पेशल क्लासेस अनअकैडमी की काफ़ी जो है इंटरेक्टिव क्लासेस होती हैं, इन क्लासेस में आप भाग लेकर जो है अपना लाइव चैट में अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं, पोल के माध्यम से अपने टॉपिक को बेहतर समझ सकते हैं और रैंक के माध्यम से हज़ारों बच्चों में अपनी रैंक पता कर सकते हैं। क्लासेस के प्रॉपर नोटिफिकेशन आते हैं जिससे आप अपनी क्लासेस, आपकी क्लासेस कभी मिस नहीं होंगी। लेक्चर के प्रॉपर नोट्स मिलेंगे, पीडीएफ आपको मिलेंगी और घर बैठे आराम से कहीं भी जो है इन क्लासेस को अटेंड कर सकते हैं। देखिए डेली बारह बजे मेरी एक स्पेशल क्लास होती है, स्पेशल क्लासेस फ्री होती हैं, तो आप इन क्लासेस को जो है अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर डाउनलोड कर देख सकते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट और वेरी इंटरेस्टिंग। mppsc 2019 जिनका मेंस क्वालिफाई हुआ है उनके लिए मॉक इंटरव्यू करवाए जा रहे हैं। यदि आप मॉक इंटरव्यू देना चाहते हैं तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। इसमें आपको ब्यूरोक्रेट्स मिलेंगे, सिलेक्टेड ऑफिसर्स और टॉप जो mppsc एजुकेटर हैं उनका एक पैनल है, वन बाय वन डिस्कशन है और काफ़ी डिटेल में आपको आपका इंटरव्यू लिया जा रहा है और आपको गाइड किया जा रहा है कि आप में क्या कमियां हैं, किस तरीके से आप सुधार कर सकते हैं।
MPPSC Combat ये टेस्ट तो हो गया है। MPPSC T twenty series चल रही है जिसमें 20 मिनट में 20 करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को आप डिस्कस कर सकते हैं। USAT Unacademy scholarship assessment test, देखिए एक स्कॉलरशिप टेस्ट है और इस टेस्ट के माध्यम से जो है आप टॉप थ्री में यदि आते हैं तो आपको 50% का डिस्काउंट वन ईयर के सब्सक्रिप्शन पर, यदि आपकी रैंक हंड्रेड है फोर टू हंड्रेड तो आपको पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट वन ईयर के प्लस सब्सक्रिप्शन पर मिलेगा। MPPSC mains mock test series चल रही है जिसके माध्यम से आप अपने उत्तर लेखन को सुधार कर सकते हैं। तो अपनी आंसर राइटिंग को यदि आप सुधारना चाहते हैं तो आप मेंस मॉक टेस्ट दे सकते हैं। हमारा एक नया बैच जो कि 19 जनवरी से स्टार्ट हुआ था, इसके अलावा अभी 27 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है एक नया बैच MPPSC 2023। तो MPPSC 2023 का एक फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो रहा है और ये टू ईयर का फाउंडेशन बैच है, आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। 27 फरवरी से ये बैच स्टार्ट हो रहा है, सत्ताईस जनवरी सॉरी सत्ताईस जनवरी से बैच स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। अब यदि आप अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो 24 महीने का सब्सक्रिप्शन ये सोलह हज़ार रुपये का है, 12 महीने का सब्सक्रिप्शन ये ग्यारह हज़ार रुपये का है। आपको यहाँ पर एक रेफरल कोड याद रखना है हरी टेन। यदि आप Hari ten referral code use करते हैं तो आपको अनअकैडमी जो प्लस सब्सक्रिप्शन है उस पर आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। एक और इम्पॉर्टेंट बात, यदि आज आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आज आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, यानी इकतीस जनवरी। तो इकतीस जनवरी को यदि आप जो है, आज इकतीस जनवरी है, जनवरी का लास्ट दिन है, इकतीस जनवरी को यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं, आप ये रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन पर मिलेगा। उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। पार्ट टू में हम बात करेंगे लक्ष्मी कर्ण की उपलब्धियों के बारे में थोड़ा सा डिटेल में। थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम। अगर आपको ये क्लास पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.